Sundar Pichai की कामयाबी का सच। Sundar Pichai के बारे में जानने से पहले आइए ये जानते हैं कि Google क्या है। आज से करीब 15-20 साल पीछे जाएं, तब इंटरनेट तो था, लेकिन तब इंफॉर्मेशन की काफ़ी कमी थी। इंफॉर्मेशन लोगों के पास तो थी, लेकिन इंटरनेट पर नहीं। आज जैसे आप बहुत कुछ इंटरनेट पर ढूंढते हो, वैसे ही 10 से 20 साल पहले लोग किताबों में या फिर किसी से पूछकर जानकारी हासिल करते थे। उस समय लोग Google के बारे में नहीं जानते थे। हालांकि Google की रचना 19 अगस्त 2004 को हुई थी। तब से धीरे धीरे लोगों को Google के बारे में पता चलना शुरू हुआ। Google ने सिर्फ भारत ही नहीं, उसने पूरे दुनिया के लोगों को हैरान कर दिया जब 10 अगस्त 2015 को उन्होंने अपने नए CEO Sundar Pichai की घोषणा की। और वह पल दुनिया में रहने वाले सारे भारतीयों के लिए बहुत गौरवशाली था, क्योंकि एक भारतवासी उस कंपनी का CEO बन चुका था जिसमें काम करने की ख्वाहिश दुनिया के लाखों लोग रखते हैं। आज हम उस इंसान की बात करेंगे जिन्होंने सफलता प्राप्त करने से पहले जीवन में कई परिश्रम किए। तो आइए जानते हैं Google के CEO Sundar Pichai की सफलता की कहानी। Pichai Sundararajan, जो Sundar Pichai के नाम से प्रचलित है, उनका जन्म तमिलनाडु राष्ट्र के Madurai शहर में 12 जुलाई 1972 में हुआ। वह एक मध्यवर्गीय परिवार से थे और उन्होंने बचपन में ना ही टेलीविज़न देखा और ना ही गाड़ी में सफ़र किया। लेकिन Pichai ने 12 वर्ष की उम्र में पहली बार एक आधुनिक उपकरण देखा, जब उनके पिता ने घर में एक लैंडलाइन फ़ोन लाया। Pichai ने फ़ोन पर मिलाए गए सारे अंकों को याद रखने की चौंका देने वाली कौशलता दिखाई। सुंदर अपने स्कूल में एक उत्तम विद्यार्थी साबित हुए और इनकी यही बात इन्हें IIT Kharagpur के मेट्रोलॉजिकल डिवीज़न तक ले गई। पढ़ाई ख़त्म करने के उपरांत वो अमेरिका को चल पड़े, जहां वो स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से अपनी आगे की पढ़ाई पढ़ना चाहते थे, परंतु उन्होंने अपना प्लान को बदला और वो अप्लायंस मटेरियल में शामिल हो गए, जो सिलिकॉन वैली में एक सिलिकॉन बनाने वाली कंपनी थी। एक इंजीनियर और प्रोडक्ट मैनेजर के तौर पर उन्होंने वहां पर ज़्यादा लंबा काम नहीं किया। उन्होंने बाद में अपनी MBA Wharton University of Pennsylvania से किया, जहां पर उन्हें सीबल स्कॉलर और पामर स्कॉलर के पद से सम्मानित किया गया। अपने एमबीए पूरे करने के बाद Pichai को एक मैनेजमेंट कंसल्टेंट के तौर पर एक कंपनी में नियुक्त किया गया। जब Pichai एक अकेले प्रवासी सफलता की राह में दिन काट रहे थे, तब उन्हें अपनी गर्लफ्रेंड अंजलि, जो अब उनकी पत्नी है, उनसे बहुत सहारा मिला। कहा जाता है कि उनका हर एक प्रयास में अंजलि का भी मुख्य योगदान था। Pichai 2004 में Google से जुड़ गए और उनका प्रवेश जीमेल के प्रदर्शन के साथ हुआ।
Pichai की पहली सफलता तब आई जब Google एक कठिन समय से गुजर रहा था। माइक्रोसॉफ्ट ने इंटरनेट एक्सप्लोरर को डिफ़ॉल्ट सर्च इंजन बना दिया था। ये उस समय का वक्त था जब सभी इंटरनेट एक्सप्लोरर का इस्तेमाल करते थे और पिचाई को इस मुश्किल का हल ढूँढने की ज़िम्मेदारी दे दी गई और उनका सुझाव Google टूलबार था, जो कंप्यूटर या इंटरनेट एक्सप्लोरर पर सीधे इंस्टॉल किया जा सकता था और इससे Google का उपयोग हो सकता था। और उसके बाद जल्द ही Sundar Pichai Google के दूसरे प्रोडक्ट्स पर भी काम करने लगे, जैसे Google गियर्स और इत्यादि। उसके बाद Sundar Pichai के दिमाग में एक ख्याल आया कि Google का अलग से एक वेब ब्राउज़र बनाना चाहिए और उन्होंने इस बात को कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव से मीटिंग के दौरान सामने रखा। लेकिन उस समय के CEO ने इस बात को इनकार कर दिया क्योंकि ये करने में काफ़ी इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत होती और CEO के मुताबिक वो इतना रकम किसी नए प्रोडक्ट पर नहीं लगाना चाहते थे। लेकिन Pichai ने हार नहीं मानी और Google के फाउंडर से बात करके उन्हें समझाया और 2008 में Google के खुद का वेब ब्राउज़र Google क्रोम को लॉन्च करने में एक बहुत बड़ी भूमिका निभाई। और उस समय Google क्रोम बहुत बड़ी विजयी साबित हुई और उसने इंटरनेट एक्सप्लोरर और अन्य वेब ब्राउज़र्स को पीछे छोड़ दिया। उन्होंने Google क्रोम में आगे आने वाले प्रोडक्ट्स जैसे क्रोम ओएस, क्रोम बुक्स, क्रोम कास्ट इत्यादि के लिए मार्ग दर्शाया। और 2008 में Pichai Google के vice president of product development बन गए। इस पद के कारण वो Google के विभिन्न प्रोडक्ट लॉन्च में नजर आने लगे और उनकी सफलता की ऊंचाई धीरे धीरे लगातार बढ़ने लगी। और 2012 में वह senior vice president of Chrome and apps बन गए। और उसके एक साल बाद 2013 में उन्हें एंड्रॉयड विभाग संभालने का जिम्मा दिया गया। अपने प्रतिभा दर्शाते हुए Sundar Pichai ने एंड्रॉयड वन को लॉन्च किया, जिसके मदद से सस्ते दामों में एंड्रॉयड फ़ोन्स दुनिया भर के लोगों को लुभा सका और इसकी वजह दुनिया भर में पाँच बिलियन से ज़्यादा लोग एंड्रॉयड डिवाइस का इस्तेमाल कर पाए। और उसके बाद 2014 में वो हेड ऑफ प्रोडक्ट पद पर चले गए। Sundar Pichai इतने प्रचलित हो गए कि दुनिया के सारे टेक कंपनीज उन पर ध्यान देने लगे। जैसे ट्विटर ने तो उन्हें अपने कंपनी में CEO का पद देने को भी तैयार हो गई। लेकिन Pichai ने Google का आदर रखा और उसी कंपनी में काम करने का निर्णय लिया। और ये सब तब हो रहा था जब Google अपनी नई कंपनी अल्फ़ाबेट पर काम कर रही थी। लेकिन Sundar Pichai का ध्यान किसी और कंपनी पर ना भटके, इसके लिए Google ने 2015 में Sundar Pichai को Google का CEO बना दिया। उनकी लगातार कठोर परिश्रम और बुद्धिमत्ता के कारण वह Google कंपनी के उच्च पद तक पहुँच पाए, जहाँ हर व्यवसायी पहुँचना चाहता है। और दिसंबर 2019 में वो अल्फ़ाबेट के CEO बन गए। बता दें कि उनकी धनराशि 150 मिलियन डॉलर से भी अधिक है और वो इस कंपनी के प्रमुख हैं जो दुनिया के मूल्यवान कंपनियों में से दूसरा है, जिसका मूल्य 80 बिलियन डॉलर से अधिक है। उम्मीद करते हैं कि Sundar Pichai अपने जीवन में इसी तरह सफलता हासिल करते रहेंगे।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल india hot topics को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।